Rohit Sharma ने किया बड़ा खुलासा, बताया बड़े लक्ष्य के बाद क्या योजना बनाई थी। Mumbai Indians ने अपने IPL इतिहास में सबसे बड़ा लक्ष्य चेस करते हुए हासिल किया और हैरान करने वाला खेल दिखाया। मैच के बाद Rohit Sharma ने कुछ अहम बातों का जिक्र किया, जिसमें यह भी था कि हमने पिच बेहतर होने की चर्चा कर खुद में भरोसा रखने की चर्चा की थी। रोहित ने कहा है कि मैंने जितने भी टी ट्वेंटी मैच खेले हैं उनमें से यह बेस्ट था। लक्ष्य का पीछा करते हुए मैंने ऐसे कभी नहीं देखा। पॉली की सर्वश्रेष्ठ पारियों में से एक, बाहर से देखने में शानदार। लड़कों द्वारा किए गए प्रयास से बहुत खुश हूँ। अच्छी पिच, छोटे मैदान, हम इन बीस ओवर को समाप्त करने के बाद सकारात्मक बने रहना चाहते थे। मुंबई के कप्तान ने कहा है कि हम एक अच्छी शुरुआत के लिए उतरे और फिर हमने देखा कि क्या हुआ। हमने अंतराल के दौरान एक संक्षिप्त बातचीत की जिसमें हमने कहा है कि यह एक अच्छी पिच है, अपने आप पर भरोसा रखो। हमारी बैटिंग लाइनअप पर शॉट मेकर्स हैं, इसलिए हम वहां जाकर खुद को एक्सप्रेस करना चाहते थे। Rohit Sharma ने कहा है कि टॉप क्रम पर शानदार साझेदारी हुई। टारगेट हासिल करने के लिए Krunal Pandya की साझेदारी जरूरी थी। जब आप एक उच्च स्कोर का पीछा करते हैं तो आप चाहते हैं कि आपकी पावर हिटर्स अधिक से अधिक गेंदों को बल्लेबाजी करें, लेकिन हमने क्रुणाल को अपना काम करने के लिए पूरी तरह से सपोर्ट किया। वह अच्छे बल्लेबाज हैं, इसीलिए हम उन्हें मौका देना चाहते थे। लेफ्ट हैंड बल्लेबाज हमेशा अंतर पैदा करते हैं। उनके पास एक ऑफ स्पिनर था, लेकिन हम चाहते थे कि जितना संभव हो उतना प्लेटफॉर्म पोलार्ड, हार्दिक और निचले क्रम के लिए सेट करें। यह हमारे खेलने की शैली के अनुरूप है। राजस्थान के खिलाफ पिछले गेम गेंदबाजों ने हमें खेल में वापसी कराई। गौरतलब है कि पोलार्ड ने चौंतीस गेंद पर नाबाद सत्तासी रन बनाते हुए चेन्नई के खिलाफ मैच में मुंबई को चार विकेट से जीत दिलाई। मुंबई ने दो सौ उन्नीस रन का लक्ष्य हासिल किया। IPL में आपका फेवरेट कप्तान कौन, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।